नमस्ते जी नमस्ते क्याल चालें आपके सर हम तो बहुत अच्छे हैं आप बताईएगा हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं प्रेम से बोलेंगे राधे राधे स्टार्ट कर दे हाँ जी कर दीजिएगा CA final revision videos मई 2021 मैं आपका बहुत बहुत स्वागत है हम पहले GST के जो revision videos हैं उनकी बात करेंगे इन्हें खतम करने के बाद में जो custom law है उसके revision videos की चर्चा यहां पर करी जाएगी बहुत ही शिदत और शांदार तरीके से मैं आपको complete revision करवाऊंगा 100% syllabus का आपको revision करवाके चलूँगा जितनी शिदत से मैं कराऊंगा उतनी शिदत से आप भी revision को करेंगे ये वादा करेंगे आप हमसे दूसरा आप हमसे ये भी वादा करेंगे कि जब आपके अच्छे अच्छे नंबर आएंगे जब आपके ओलेंडी हाइस्ट मार्क्स आएंगे तो आप मुझे जरूर जरूर सूचना भी देंगे आप मुझे बताएंगे भी एक्जाम देने के बाद में भी कि revision वीडियो का आपके एक्जाम में क्या contribution रहा नंबर है मेरा 98100 12161 अगर ये वादा करते हो तो मैं आपको पूरा का पूरा revision बहुत ही बहतरीन तरीके से कराके चलूँगा हां बोलो हां हां सर जी हां तो यहां पर यह जो हमारी compact book है GST की उस compact book को और जो हमारे अपने जो wall charts हैं उनको आधार बनाकर हम अपना revision करेंगे और जो हमारे wall charts हैं उनमें एक पहला chart आता है Gist of GST के नाम से जिसे हम बाबा की बूटी के नाम से भी जानते हैं यह charts और यह compact book इस अवेलेबल और मैं वेबसाइट सेराजकुमार डाट कॉम वहां पर यह available हैं वहां से आप इनको ले सकते हैं ठीक है आच्छा जी तो सबसे पहले मैं यहां पर आता हूँ Gist of GST करके है और एक पूरा framework यहां पर बताया गया है एक पूरा एक system बताया गया है कि GST किस प्रकार से यह flow में आता है कहां से शुरू होता है और कहां पर जाकर यह खतम होता है तो जैसा कि हम जानते है Goods and Services Tax तो इसके लिए Goods या Service का होना अतियावशक है तो सबसे पहले पाइदान पर यही चेक किया जाएगा कि जो भी हमारे Client के यहां पर डील हो रही है जो भी transaction हो रही है वो Goods की transaction हो रही है या फिर वो एक Service की transaction हो रही है कोई भी चीज गुट से है या सर्विस है या कुछ भी नहीं है ये एक प्रकार का चक्र व्यू है जहां पर आपके अलग-अलग बॉक्सेस बने हुए है और इस चक्र व्यू में से जो जहां से आउट हो जाएगा मतलब आउट हो जाएगा वापस गेम में लॉट कर नहीं आ सकता वो गेम नी खिलते हैं कर म्यूजिकल चेयर वाला खिलते हैं वो गाना बसता है लोग गलगल गुमते हैं गाना बंद होता है सब बैट जाते हैं उनमें से ऐक विक्टी को आउट कर दिया जाता है जो बैट नहीं पाता वैसे करके इस game में से जो out मतलब out back to pavilion वापस वो game में लौट कर नहीं आएगा goods या service अगर कोई चीज बनती है तो मैं उससे अगला round खेलूँगा अगर goods या service नहीं बनती है तो मैं उसे यहीं से बाहर निकाल दूँगा back to pavilion GST में उसका जिकर नहीं किया जाएगा प्रेम से बोलेंगे राध है राध है उसके बाद में अगर कोई चीज गोट या service बनेगी तो फिर उसको चेक किया जाता है क्या वो supply है या नहीं है अगर वो supply है तो आगे बात करेंगे supply नहीं है तो फिर यहीं से आउट करवा दिया जाएगा क्योंकि हम जानते हैं कई सारी चीजे ऐसी हैं जिनको supply नहीं माना जाता है जब supply बन जाती है तो खिल खिला जाता है कि supply का nature बताईए वो intra state है या फिर वो एक inter state है intra state है तो cgst sgst की बाते करी जाएंगी intra state है तो उसमें igst की बाते करी जाती है igst payable to central government होता है जिसमें से आधा central government transfer करती है cgst fund मेर बाकी आधा destination sgst fund के अंदर transfer करवा दिया जाता है अगर यहाँ पर आकर मान लिए जो intra state transaction हो रही है अगर वो export हो जाती है तो वैसे वाले हालात के अंदर आपका जो igst है न मालिक वो यहाँ पर आएगा लेकिन igst final ही लगेगा नहीं क्योंकि destination इसका abroad में है तो यह तीसरा gate है कि हम कह सकते कि gst से मुक्ती पाने का तीसरा द्रवाजा यहाँ पर यह मौजूद है उसके बाद में goods या service की supply intra या inter होने मात्र से gst नहीं लग जाएगा इसके लिए एक taxable person भी होना चाहिए यह goods या service की supply एक taxable person के हाथों से होने चाहिए अगर उसके हाथों से हो रही है तो gst लेवी होगा अगर यह non taxable person के हाथों से हो रही है तो GST levy नहीं होगा देखना यह है कि कौन taxable person है और कौन taxable person नहीं है देखेंगे यहाँ पर चलकर agriculturalist जो होता है वो taxable person नहीं होता है तो अगर एक agriculturalist यहाँ पर goods or service की supply इंटर या इंटर कर रहा है तो GST levy कदा भी नहीं हो सकता है आगे बढ़ियेगा अगर वो taxable person के हाथों से होती है उसके बावजूद भी एक आखरी box यहाँ पर बचता है जिसकी वज़े से आप GST से मुक्त हो सकते हैं पांचवे box पर आकर exemptions आएंगी exemptions में लगबग लगबग 100 exemptions आपकी service sector में है और लगबग 1500 exemptions आपकी goods में है goods वाली exemptions लेबस का हिस्सा आपका नहीं है service वाली exemptions लेबस का हिस्सा है 100 exemptions को मैंने 14 head में divide कर रखा है दान, धरम, सिक्षा स्वास्ते, खिल सरकार, किसान, मनुरंजन GPRS, GPRS का मतलब goods transportation, P for passenger transportation R for renting of immovable property GPRS, S for socio-economic activities, BIB, banking insurance और business related ऐसे करके हमारी यहां पर बात करे जाती है 100 तरह की services आपकी exemptions है 5 gate दे रखे हैं GST से बच निकलने के लिए सिर्फ 5 दरवाजे हैं या तो client क्या ऐसा खेल खेल दो कि उसके जो transaction है वो goods or service की category में ही fall ना करे या फिर वो supply ना बने या फिर वो export दिखे या फिर बंदा taxable person ना दिखे या फिर उसके दोरा दी जाने वाले supply exempted category में आ जाए इन 5 में से कोई एक काम कर दिखाया तो करोड़ों लाखों के रुपे की फीस आपको आपका client यहां पर दे देगा लेकिन अगर आप इन 5 गेट से बाहर नहीं जा पा रहे हैं तो अब ये तैह है कि GST लगके रहेगा दुनिया की कोई ताकत अब आपको GST से मुक्ती नहीं दिला सकती है जब GST लगना ही है तैह हो गया है तो बताईए GST कितना लगाया जाएगा यहां पर आकर GST कॉमपिटेशन करा जाएगा जिसके लिए हमारे पास दो स्कीम होती है एक होती है regular स्कीम एक होती है हमारी composition स्कीम तो क्या क्या होंगे कैसे कैसे बात करेंगे उनकी चर्चा यहां पर करी जाएगी यहां से तैह हो जाएगा कितना amount GST का हमें देना होता है उसके बाद अगला प्रिशन आता है कि ठीक है यह तैह हो गया कि बिल्ली के गले में घंटी बंदेगी लेकिन इस घंटी को भाई सब बांदेगा कौन वो सप्लाइर बंदेगा यह रसी पेंट बंदेगा सप्लाइर गौर्मेंट को GST का पेमेंट करेगा यह रसी पेंट GST का पेमेंट सरकार को करके आएगा इसके लिए चैप्टर आएगा RCM का गुड्स और सर्वेसे दोनों के केस में रिवर्स चार्ज की बाते करी जाती हैं लगबग 20-25 सर्वेसे ऐसी हैं जहां पर सर्वेसे में रिवर्स चार्ज लगाया जाता है साथ आठ गुड्स ऐसे हैं जहां पर RCM लगाया जाता है गुड्स सेक्टर में गुड सेक्टर का RCM से लिवस का ऐसा नहीं है, सिर्फ सर्वेस सेक्टर का है, उस सर्वेस सेक्टर को ही, RCM को ही हम यहाँ पर देखकर चलेंगे उसके बाद में जब यह तैह हो जाएगा कि भाई साब GST का पेमेंट कौन करेगा, NCM लगेगा या RCM लगेगा, यह तैह हो जाने के बाद में अगरे नमबर आएगा कि GST कब भरा जाएगा, एट वट पॉइंट अफ टाइम, उसका टाइम अफ सप्लाई क्या है, उसका सप्ल अलग अलग डेट पर मौझूद हो सकते हैं, इन में से कौन सी वाली घटना को हम सप्लाई के नाम से बुला कर चलें, सप्लाई डे कौन से दिन को मान कर चलें, जोन सा डे सप्लाई डे बनेगा, फादर्स डे, मदर्स डे, वालेंटाइन डे, चल राज कल, तो ऐसे होता है सप्लाई डे, तो जोन सी डे पर हमारा सप्लाई डे बनता है, उसी को आधार बनाकर अगले मीने की 20 तारिकों में GST का पेमेंट करना पर जाता है, वैसे करके यहां पर बात कर जाती है, और टाइम अप सप्लाई निकलने के बाद में फिर हमारे कंप्लाइंस पार्ट यहां पर आजाते हैं, जिन कोम करम से करके चलेंगे, हमारा जो पूरा फोकस, पूरा पैटरन होगा, वो यह होगा, कि क्लाइन्ट वाइज, अब सी यह बनने के बाद आपको क्लाइन्ट वाइज ही काम करके चलना है, एक्जामें भी जब कॉश्चन्स आपके सामने आते हैं, तो चेक करो, इंटरा है या इंटर है, उसके बाद टैक्सिवल परसन है, एक्जम्शन में तो नहीं है, कॉम्प्यूटेशन कैसे, आर सी एम, टाइम अप सप्लाई, कम्प्लाइन्स बाद खतम, इस प्रकार से आप चीज को स्कैन कर सकते हैं, उसको लिंक कर सकते हैं, छोटे से चोटा और बड़े से बड़े कॉंसेप्ट को आपको यहां पर चलके लिंक करना होता है, तो यह हमारा पैटर्न होगा, बाबा की बूटी का, और इसमें हमारे जो गेट नमबर मैं बोलूँगा, आगे चलकर, यह है गुड से सर्विस गेट नमबर बन, सप्लाई है गेट नमबर दो, इंटरा इंटर है गेट नमबर तीन, टेक्सवल परसन है गेट नमबर चार और उसके बाद है आपका एग्जम्शन गेट नमबर पाँच, आगे फिर मैंने गेट नाम नहीं दिया है, आगे नाम दिये हैं बॉक्स क्योंकि गेट का मतलब बाहर जाने का रास्त और पहले पाँच बॉक्स से ही हम बाहर जा सकते हैं, छटमे बॉक्स से बाहर नहीं जा सकते हैं, इसलिए यहाँ पर दिये हैं इसको पहले पाँच गेट से ही बाहर जाया जा सकता है, इसलिए पहले पाँच बॉक्स को ही गेट का नाम दिया गया है, राइट सर, ये सर, च definition administration introduction goods and services और उसके बाद में यहां से basically बाबा की बूटी यह जो अभी diagram मैंने दिखाया इसे बाबा की बूटी के नाम से भी बुलाते हैं तो यहां से यह बाबा की बूटी का pattern आपका शुरू हो जाता है यहां से यह जो English नमर वाले जाते हैं 123 good services supply place of supply taxable person exemption computation reverse charge invoice time of supply ITC registration payment return account वो सारे के सारे चैप्टर्स आपके यहां पर आ जाते हैं उससे पहले हम बात करेंगे यहां पर एक चैप्टर आएगा introduction का GST का introduction देगा सम्विधानिक बातें करेंगी entire GST के अंदर हैं उनको complete किया जाएगा फिर इसका administration पार देखेंगे जो GST का दिकारी हैं उनके चर्चा की जाएगी उसके बाद थोड़ा IGST की बाते करने के बाद फिर अपना हम बाबा की बूटी के pattern पर यहां आ जाएंगे ठीक है तो पहला चप्टर है आपका यह introduction का आएए मालिक बात करते हैं इस चप्टर के आगे भी है refund assessment advance ruling audit inspection demand recovery penalties अफिल सारे चप्टर सेसके अंदर आपके मौजूद हैं तो यहां पर आकर आएए मालिक तो यह आपका यहां से introduction का chapter यह book मैं fast track बैच के अंदर अपने इस्तिमाल करके चलता हूं तो शुरुवात में मैंने यही बताया था आपको शुरुवाती यहीं से की थी कि tax क्या होता है compulsory extortion of money जो होता है उसे हम tax के नाम से जानते हैं और tax दो तरह का होता है एक direct tax हो गया एक indirect tax हो गया जिस व्यक्ति के ऊपर impose किया गया है अगर tax का load क्या एधर tax का load भी उसी व्यक्ति पर पड़ता है तो उसे कहते हैं direct tax नहीं तो indirect tax कहा जाता है यहां से बोला गया कि सबसे पहले बताइए कि भाई सावी यह GST आखिरकार क्यों निकल के आया था तो GST आने के चार प्रमक वज़ा हुआ करती थी क्योंकि पहले क्या था कि multiple taxes हुआ करते थे multiple taxable event हुआ करती थी multiple law बने हुए थे हर चीज multiple ही थी cascading effect हुआ करता था double taxation हुआ करता था तो uniformity नहीं हुआ करती थी कलेश मचा हुआ था ऐसी की तैसीवी पड़ी थी तो बहुत सारे regions थे पुराने सिस्टम के अंदर ऐसी कमिया थी जिनकी वज़े से GST को आना पड़ा और GST में आकर इन तमाम कमियों को ठीक कर दिया गया जैसे कि पुराने समय के अंदर हम बात करें business जैसे नॉर्मले तीन लेवल पर होता है इंट्रा इंटर और इंटरनेशनल लेवल का तो एक manufacturer अच्छा पहले जो ये वैट या CST का पेमेंट उस बंदे को करना होता था इंट्रा है तो वैट और नहीं तो फिर CST का पेमेंट उसे करना होता था इसकी वज़े से tax को पर tax लग रहा था XI duty component को पर वैट या CST का लोड आ रहा था ऐसे एक trader आदमी जो था trader आदमी state वैट के अंदर रेजिटर था जब एक manufacturer से माल लेकर आता था तो उसे Central XI duty का credit नहीं मिलता था क्यों नहीं मिलता था क्योंकि Central XI duty Central Level का था और ये बंद अपना State Level पे काम किया करता था तो जब किसी भी tax का pay के हुए टेक्सा क्रेट नहीं मिलेगा तो हमारी कॉस्ट का पार्ट निशेत तोर पर बन जाएगा इसकी कॉस्ट का पार्ट बन रहा था जिससे की चीजें और महेंगी होती जा रही थी सिमिलरली जो सर्विस प्रोवाइडर था वो Central Level पे रिष्टेशन था सर्विस टेक्स के अंदर और अगर सर्विस टेक्स वाला व्यक्ति सर्विस देने वाला व्यक्ति अगर कम्पिटर के ला रहा है उस पे वैट जमा करके आया करता था उसका क्रेट उसे नहीं मिलता था क्योंकि वैट स्टेट लिवल का हो गया और सर्विस है कंड गन्हीं साफ्ट्वियर है उनके समर्ण में नहीं πता था कि वह गर्म से कि रगाते ते युyll वहां पर आपका आ रहा था इसी चक्र में क्या किया गया कि GETSgehen पर मालिक इंटरीएउस कर दिया गया था उसक Só स्टी चुकि औरिजन बेस्ट था अगर यूपी से माले हर्याना जा रहा है तो वैसे वाले हालात के अंदर जो सी स्ट उसका पेमेंट यूपी सरकार को जाता था क्योंकि हर्याना सरकार को प्रैक्टिकली जा नहीं सकता यूपी वाले बंदे का रेश्टेशन यूपी में सकता इसलिए मजबूरीन के हाथों उसका जो पैसा था वो यूपी गौर्मेंट को ही दिलवाया जाता था ओरिजन बेस्ट होता था इसी कारण से जो हर्यानेवक का बायर है उसे सी स्ट का करेट कभी भी नहीं मिलता था और जब जब करेट नहीं मिलते हैं तब तब दिक्क सेेंटर लेविल का क्यूं बनाया गया देखि यह अलग अलग स्टेट के भीच में कारोबार करने के लिए बनाया जाता है सबी स्टेट के लिएक जैसा लग होना जרूरी है ताकि uniformity maintain किया सके और एक uniform law बना सकती सिर्फ और सिर्फ states को उपर बैठी हुई central government अगर हम states को राइट दें कि आप अपने अपना law बनाईए तो उनमे uniformity maintain नहीं हो सकती so to maintain the uniformity between the among all the states तो एक uniform law बनाया central government ने इसलिए CST आपका central level का law था लेकिन उसका जो revenue था उसका collection और retention state के दोरही किया जाता था क्योंकि सम्विधान ऐसा बोलता था कि sale of goods के सम्मन्द में जो GST पानी का अधिकार होगा वो यहाँ पर states को दिया जाएगा वैसे करके इसी प्रकार से आपका जो यह custom law है custom law किसी particular country का नहीं बलकि एक international level का law है जैसा law मेरा है वैसा ही बहारी मुलकों के अंदर भी है GST आने पर custom law आपका as it is जिन्दा है और यहाँ पर भी uniformity maintain कराए जाती क्योंकि यह international level पे काम करता है हर country के अंदर एक जैसा law होगा तब ही seller और buyer की understanding match हो पाएगी इसे के लिए यहाँ पर बीच में आ जाता WTO WTO manage करके चलता है और एक world custom organization और एक आपका WTO है यह manage करते हैं आपके custom law को और हर country का law लगबग एक ही जैसा होता ताकि buyer और seller की understanding एक जैसे यहाँ पर बनी रहे तो यहाँ पर आकर क्या किया गया मालिक तो पहले अलग-अलग manufacturer service provider और आपके trader लोग यह हुआ करते थे और बिल्कुल तहल का मचा हुआ था बाइसाब का सके डिंग का डबल टेक्सिशन का मल्टीपर टेक्स्ट का जैसे मैले मैं वो न कोई करभी बैलून की आवाज आति एक कही उसकी खिलोने की आवाज आती औहिए कई पीपनी की आवाजाति है वह यह हिसाब चल रहा था मेलेवाली हरत बन रहा ही थी चल क्या रहा है कुछ पता नहीं है कौन से वाजा रही है कुछ पता नहीं सब मिक्चर यहां पर चल रहा था तुन्हों ने आके क्या किया कि जी एसटी को इंटड्यूस किया गया पुराने तमाम प्रकार के सथ लगभग सत्र तरह के टेक्सिस को सबस्यूम्ट किया गया और आपका जी एसटी यहां पर इंटड्यूस कर दिया गया एक जुलाई 2017 को नंद के आनंद भयो जैक नहीं है लाल की और हाथी गोड़ा पाल की जब GST आया तो उसने यहां पर क्या-क्या बदलाब कर दिये वो मैं आपको यहां पर बतलाना चाहता हूं जितने भी आपके यह manufacturer या फिर service provider या trader लोग हुआ करते थे इनको मालक नाम दिया गया supplier का जो supply कर रहा है वो supplier और जो recipient आदमी है जो buyer है उसको यहां पर recipient का नाम दे दिया गया दो ही वेक्ति आप काम में आएंगे चाहिए आप manufacturer है trader है या फिर आप service provider है supplier और recipient दो ही नाम देखने के लिए आएंगे यहां पर दूसरी बात यह कि multiple taxes जो थे आपके अब एक tax बन गया हाना कि डेटॉल भी पूरे कीटानों नहीं मार पाता है लाइजॉल भी पूरे कीटानों नहीं मार पाता है तो ऐसे ही एक का दुक का जगया पर आज भी कास्केडिंग और डबल टेक्सेशन मिल सकता है otherwise 99% वो आपका खतम किया जा चुका है वैसे करके बात करते हैं उसके बाद यहां पर चर्चा निकल के आती है मालिक तो परसन जो थे वो इस प्रकार से हो गया अपने कास्केडिंग लेवल जो थे अपने पहने तीन लेवल हुआ करते थे इंटरस्टेट, इंटरस्टेट और इंटरनेशनल आज के लिट में जीएस्टेट के अंदर सिर्फ दो ही लेवल काम करके चलेंगे intra state और inter state inter state also include international अगर कोई transaction international है GST के अंदर उसको भी हम inter state के नाम से भी बुला के चलेंगे क्योंकि inter state actual में है या international है दोनों के provision लगभग समान है इसलिए यहां पर international will also be called as inter state तो यह था हमारा की GST आखिरकार क्यों लाया गया अगले पॉइंट पर आता है कि GST आखिरकार है क्या चीज़ what is GST तो यहां पर आकर बताया जाता है कि सहाब देखिए GST goods year service के उपर लगने वाला एक tax होता है बिल्कु ठीक पात है इसके लिए goods year service का होना जरूरी है साथ में supply का होना भी इसके लिए जरूरी होता है very good supply का nature इंटरा या इंटर किसी भी तरह का हो सकता है उसी के आधार पर हम लोग आगे की बात करके चल सकते हैं अब यह कैसे decide किया जाए कि इंटरा है कि इंटरा है अगर supply के origin और supply के destination इन दोनों के बीच में अगर कोई border आ जाता है border चाहे दो state के बीच का हो दो country के बीच का हो दो union territory के बीच का हो एक state और एक यूटी के बीच का हो border होना चाहिए किसी भी तरह का border आता है transaction को interstate का जाएगा नहीं तो उसे interstate में तब्दिल कर दिया जाएगा border एक special economic zone का भी हो सकता है एक virtual border भी हो सकता है ये DTA area है ये SZ है DTA to SZ supply की जा रही है भले ही वो same state के अंदर क्यों ना हो उसके बावजूद भी उसे हम अलग-अलग मान के चलते हैं उनके बीच में एक virtual border माना जाता है और transaction को interstate का जाएगा SZ से कर DTA के अंदर माल आ रहा है तब भी उसको interstate ही माना जाता है वैसे करके बात करी जाती है तो border होना चाहिए border चाहे physical हो चाहे virtual हो अगर border exist करता है तो interstate नहीं तो interstate उसको माना जाता है जब interstate की बात करेंगे तो CGST प्लस SGST या UTST अपने लगा जाता है और जब हम लोग बात करते हैं अपने interstate की तो वहाँ पर IGST अपने लगा जाएगा IGST वास्तव में कोई text नहीं है यह तो एक लिफाफे का नाम है इसके अंदर जो मसाला भरा होता है वो क्या होता है CGST प्लस SGST अपने लगा जाता है और यह पूरा का पूरा लिफाफा यानि कि IGST is sum total of CGST प्लस SGST अपने लगा जाता है और यह लिफाफा जो है IGST नाम के लिफाफे में लपेट करी Central Government को दे दिया जाता है Central Government इसमें से आधा पैसा transfer करती है CGST फंड के अंदर और बाकी आधा पैसा destination state fund के अंदर या destination योटी फंड है उसके अंदर transfer कर दिया जाता है उसकी practice यहां मैंने शानदा तरीके से करवा रखे कि intra to inter inter to intra वैसे करके उसकी बात यहां पे करे जाती है अब जितने में उतनी बाते हैं अब आपका जो GST law है या GST है उसकी अलग-लग branch बने गए CGST, SGST, UTGST, IGST so correspondingly tax को tax कहे जाने के लिए उसके एक legal backing का होना बड़ा जरूरी होता है इसी कारण से यहां पर आकर भी इनके लिए अलग-अलग respective act बनाए गए CGST X 2017 SGST, UTGST X 2017 IGST X 2017 यहां पर बनाए गया लेकिन content सबका लग-भग एक ही जैसा है सबका मालिक एक है विविदिता में एक ता फिर भी दिल है हिंदुस्तानी भले अनिको भाशा हैं अनिको जातियां हैं हमें विविदिता बहुत ज़्यादा हिंदुस्तानियों में लेकिन फिर भी दिल है हिंदुस्तानी इसलिए law सारा आपका एक ही है ठीक है सर जी उसके बाद में एक बनाया गया GST Compensation Act बनाया गया Compensation Cess Act बनाया गया और एक बनाया गया Constitution Amendment Act GST जब आया तो समयधान में बहुत सारे चीज़िस करने पड़े थे उन तमाम चीज़िस को incorporate कर दिया गया एक सिंगल एक्ट के अंदर जिसका नाम दिया गया है Constitution Amendment Act 2016 राइट? यस सर उसके बाद में यहां introduction का chapter आपका चल रहा है credit के concept के हमने बात करीए पता नहीं कब कहां कैसे इस्तिमाल करना पड़ जाए तो credit concept के लिए हमारा जरूरी होता है कि उसका utilization कैसे possible है कैसे किया जाता है तो यहां पर बात करते हैं CIS CIS और इसमें दो चीज़ धान रखनी है एक होता है external sequence इनका एक होता external sequence एक होता internal sequence external sequence में first of all IGST का इस्तिमाल करेंगे फिर CGST का और फिर SGST का इस्तिमाल किया जाएगा और internal sequence के अंदर जब IGST की बात करेंगे तो पहले अपने के लिए फिर CGST, SGST किसी के लिए भी इस्तिमाल कर सकते हैं और internal sequence के अंदर CGST पहले अपने के लिए और फिर IGST के लिए और इसी तरीके से SGST या UTGST पहले अपने के लिए फिर IGST के लिए इस्तिमाल किया जा सकता है यानि कि first of all credit of IGST will be utilized for the payment of IGST and after that if balance is remaining then that may be utilized for the payment of CGST, SGST, UTGST in any ratio, any sequence में इस्तिमाल किया सकता है second number पर CGST का credit इस्तिमाल किया जाएगा and the credit of CGST will be utilized for the payment of CGST, उसके बाद अगर कुछ बचता है that will be utilized for the payment of IGST उसके बाद में SGST का credit आएगा that will be utilized for the payment of SGST, अगर कुछ बचता है तो IGST के लिए इस्तिमाल करवा दिया जाएगा, right है एकदम right है जी उसके बाद में आगे point पर आईएगा, ऐसे ही UTGST का जो credit होगा, first of all अपने के लिए इस्तिमाल किया जाएगा, अगर कुछ बच जाता है तो उसे इस्तिमाल किया जा सकता है IGST के credit के लिए ऐसे करके यहाँ पर बात करी जाती है, चलें आगे? हाँ सर जी चलो, यह था आपका analysis of pre and post GST, वो तो अब उसकी आवशकता नहीं है इस moment पर revision के लिए, वो समझने के लिए होता है कि पहले law में और अब के law में क्या किस प्रकार से बदलाव यहाँ देखने को मिले हैं, ठीक है जी? तो उसके बाद में benefits of GST, मुझे नहीं डिख डबल टेक्सेशन खतम हो गया, revenue सरकार का बढ़ गया, transparency आ गई, सारे बिजनस्मेन के स्थेसी हो गई, जो चोरी करते थे, बाकी सब खोशे हैं, सरकार के लिए बढ़िया है, विकास होगा, बहुत सारे point इसके फाइदे में लिखे जा सकते हैं, विदेशी लोग इंडिया म आएंगे, क्योंकि यहां पर इंफरा, tax का इंफरा सुधर चुका है, इस तरीके से, यहां पर बात करे जाती है, यह इसका बताया गया कि बहुत किस प्रकार से जीस्टि इंडिया में आया था, तो सबसे पहले फ्रांस में इंडिया में आया था, 2004 में केलकर task force निसका जिकर किया था, उसके बाद में फिर 2017 में फाइनली इंडिया के अंदर आही गया, तो यह मुझे लगता कि एक्जम में पूछा जाएगा, नहीं आएगा एक्जम में, आगे है जीस्टिन, जीस्टिन एक वोई आपका जीस्टि का पोर्टल हो गया, जिसे ओन्ड और मैनेज करता ह जीस्टिन नेटवर्क, जो कि एक कमपनी है, सेक्शन नमबर आठ आफ और कमपनीज एक्ट के अंदर, उद्देश्य प्रॉफिट का मना नहीं है, तो पहले स्टेट गॉर्मेंट, सेंट्रल गॉर्मेंट इस कमपनी में फंडिंग करती है, फिर यहां से पैसा आगे इन्फ खुला ही रहता है, क्योंकि मेरा चाहिए रैगुलर वैचो चाहिए, फास्ट एक बैचो चाहिए, इंटरमेडियेट का हो, मैं पोर्टल का इस्तेमाल भर भर के करता हूं, माले, तो पोर्टल क्या क्या करवाता है, मैं लॉग इन कर दो इस पे, मेरी अपनी खुद की दो कम कमपनी के डीटा को लिकर मैंने, सारा का सारा रिटरन फाइलिंग कैसे होती है, इवेबल कैसे बनता है, और रजिस्टेशन कैसे होता है, आधार अथन्टिकेशन क्या है, सारी चीजें प्रैक्टिकली मैं आपको बता के चला हूं, तो यहां पर उसका लॉग इन कर देते है हैं, यह कैपचा हो गया, 751, 751, 156, 751, 156 करके या ठीक है, मेरी कमपनी अभास अजिटेक प्राइवेट लिम्टेट करके है, और यहां पर आकर मालिक जब हम बात करते हैं, तो इसमें क्या क्या करता है, सर्विस्स में आ जाईए, सर्विस्स में रेजिस्टेशन पर हम आ हैं, तो रेजिस्टेशन के अंदर सारे चीज़ें सिखाई जाती हैं, नया रेजिस्टेशन करना है, तो यहां पर क्लिक कीजिएगा, अमेंडमेंट ऑफ रेजिस्टेशन कोर फिल्ड आपने थियोरी में पढ़ा है, अप्लिकेशन टू आप्ट फॉर कॉंपोजिशन स्की ट्रैक आप्लिकेशन स्टेटES, अपलिकेशन फॉर कैंसिलेंशन फ्रैसिशन यह बेच के दौरान सारे के सारे टैप्स मैंने आपको प्रैक्टिकल करके दिखा रखे हैं, अप्लिकेशन फॉर फाइलिंग्लेइटेशन आमेंडमेंट इस दिखा रहा हme, यह सब बैच के अ रहे हैं तो यह वंकि आती है उसके द्र प्लीस के अंदर हम जब आते हैं मालक तो यहां पर रेश्ट्रेशन हो गया जी क्न यह पर के आपका लेजर लेजर के लिजर आपके सारे आते हैं availability पर रही होता है 11 क्रिएट करके चलता है पार्ट टू के अंदर वह वाली लाइबिलिटिस आपकी होती हैं ऐसे ही करके यहां पर जब हम बात करते हैं मालिक तो लेजर्स के अंदर आकर यी क्रडिट लेजर अपना हो गया उसमें सारी जानकारे दे रखी होती हो सारी चीज मैंने प्रैक्टिकल पड़ रही होते हैं तो वहां पर ITC के फॉर्मस आते हैं कि जो भी आपका बचा कुछा क्रेडिट है उस क्रेट को आप कैसे क्लेम करते हैं वह सब फॉर्म मैंने आपको फाइल करकर करके यहां पर दिखा रखें टीडियस टीस का क्रेट हो गया आप्ट इन फॉर पर पेमेंट पेमेंट करके दिखा रहा है क्रियेट चलान आपको दस बार मैंने चलान क्रेट करके दिखा रहा है कि चलान कैसे बना बनता है उसके बाद में फिर चलान का पेमेंट कैसे होता है कैसे बैंक की वेब साइट जी एस टी के पोर्टल को अपडेट करते हैं और कि कि अपनी registration certificate भी download करना है तो यहां से कर सकते हैं feedback etc आ गया view my LUT etc my application बहुत सारी applications आपके यहां से file किया ते यह से advance ruling के लिए हो गया यह और बहुत सारे चीज़ जिसमें आपको दिखाना चाहूंगा मैं यहां पर आके advance ruling के लिए आप जाते हैं तो उसकी information information of voluntary payment जो recovery chapter में जाते हैं उसके लिए यहां पर लेटर फंडर टेकिंग अपील टू अपलेट authority refund के लिए रेक्टिफिकेशन आव उसके लिए तो बहुत सारी applications आपकी यहां से file कि आती हैं सारी कि सारी application मैंने आपको दिखा रखें किस प्रकार से इनकी filing करी जाती है प्रेम से बोलेंगे राध है राध है ठीक है राध है उसके बाद में services के अंदर आकर user service में आगे हैं user service में फरनिश एल्यूटी आगे लोकेट जीस्टी practitioner आप यहां से जीस्टी प्रेक्टिशन अपने नियरबाइड ढूड सकते हो यसे कि यहां पर आ जाते हैं तो नेम एरिया पर क्लिक किजिए आप जोंसे भी एरिया में चाहते हैं माली जी में अगर यहां पर दिली में चाहता हूँ दिली के मैं इस डेली मगर में चाहता हूँ तो यहाँ पर क्लिक कीजिए आप के रिया में जितने भी यह जीस्टी प्रैक्टिशनर हैं सब की डिटेल फोन नमबर एमिल आइडी आप का जाता है आप इनमेसेज किसी के साथ भी डिल करना चाहते हैं काम करवाना तो आप उनके साथ में डिल कर सकते हैं उनकी पूरी डिटेल यहाँ पर अवेलेबल होती है तो जीस्टी प्रैक्टिशनर बनने के लिए ग्रेजिशन के आप शिक्ता पड़ती है और उसमें आपका नासिन के दौरा जो नैशनल अकैडमी है जहाँ पर आई एरस अधिकारि मैं आप क्लेम करना चाहा रहे हैं वो सारा भी मैंने आपको बता रखा है मालक यहाँ पर आकर ईवेबल पुरा एक घंटे का समय लगा रखा ईवेबल बनाना कैसे बनता है कैसे कैंसल होता है क्या कैचीजे होती है उसके अंदर वीकल अगर चेंज करना हो तो क्या किया जात होता है सारी बात आपको बता रखिये यह तमाम काम होता है आपको पोर्टल पे यहां पर सिखाया जाता है करवाया जाता है मालिक ठीक है जी उसके बाद तो यहीं हम बात कर रहे थे कि कि रिजिस्ट्रेशन रिटर्न आई येस्ट का सर्टलमेंट मैचिंग अनलेशिस अफ टेक्स पेर्स प्रोफाइल उसमें रिटिंग दी जाती है कि भाई वो कितना कंप्लाइंस फ्रेंडली है व्यक्ति है आई टी सी का पूरा मैकनिजम अपना हैंडल किया जाता है जी पर बनाता है जी एस पीएस पी कि अगर यहां पर टैक्स पेर है आपका अपना कंप्र रखके बैठा हुआ है इसे जी स्ट्र वन बनना है टुबी भर ना होता हाला कि एजकल टू नहीं तो ठीवी बनना होगा तो यहांपर क्या होगा कि सिस्टम के साथ में एक कर दिया जाता है और वो software GST portal के साथ communicate करता है यानि कि taxpayer और GST portal के बीच में communicator का काम करता है यह GST GST सुवधा provider जो GSP है यह यहां आपकी system से raw data को pull करेगा और GST के portal पर उस data को push यह कर देता है और जो इसमें ASP है यह इस तरह से मान के चलिए जैसे दूद में हॉरलिक्स दूद की शक्ती को बढ़ाता है वैसे ही जो ASP है application service provider वो GSP के शक्ती को बढ़ाता है उसको और अच्छे से काम करने के लिए active बनाता है ASP ASP is a part of GSP तो में जो software आपका GSP का है GST सुवधा provider and it's a communicator between the GST portal and the tax payer Is it okay? Yes sir, कौनो दिक्कत वाली बात नहीं है और होनी भी नहीं चाहिए तो यहाँ पर आकर आपका introduction का chapter मालिक complete हो जाता है अब बात करते हैं अगले chapter अपने constitution की छोटे मोटे chapter चल रही है इन chapters की समापती के बाद में हम अपना discussion करके चलेंगे मालिक वही बाबा की बूटी के pattern के आधार पर good services, supply, intra, inter, etc वो तमाम परकार की बाते हमारी यहाँ पर करी जाएंगे ठीक है सहाब अगला point आता है आपका यहाँ पर constitution को लेकर मुख्य तोर पर यहाँ पर चार आर्टिकल आपको देखने चाहिए आर्टिकल नमबर 246 capital A आर्टिकल नमबर 269 capital A आर्टिकल नमबर 366 और आर्टिकल नमबर आगया आपका 279 capital A आर्टिकल नमबर 246 capital A यह बोलता है अगर आपकी intra state supply है तो वहाँ पर CGST, SGST जो भी आपके लेवी होते हैं उनके लिए law बनाने की power आपको है यहाँ पर central government को CGST के लिए और respective state government को अपना law बनाने की power यहाँ पर दी जाती है साथ में यह भी बोलता है कि अगर आपकी transaction interstate है तो वहाँ पर IGST लगेगा और IGST law बनाने की exclusive power central government को दी जाती है और जब जहाँ पर हम intra की बात करते हैं तो CGST और SGST बनाने के लिए central government और state government दोनों को simultaneous या shared power वहाँ पर दी जाती है क्योंकि जब भी हमारी intra transaction होगी तो CGST, SGST दोनों के दोनों आपके लगाए जाते हैं इसी article के अंदर एक explanation ये दी हुई है कि five petroleum product जो है आपके उन पर GST अभी नहीं है हाँ near future में जब GST council चाहेगी तब से वहाँ पर GST लगाया जा सकता है उसके बाद में आता है आपका यहाँ पर article number 269 capital A करके यहाँ पर आता है सहाब जो यह बताता है कि जो भी IGST आपका लगाया गया है वो IGST 50% जो CGST fund में transfer किया जाएगा और बाकी 50% state government cause पे right रखवाया जाता है उसके classification यहाँ पर किया जाता है दूसरी एक और बात जैसे कि normally क्या होता है कि जो भी central level के पास में टेकस्स जाते हैं उनका 42% घूम कर इस states को ही दिया जाता है अब यहाँ पर जो IGST लगेगा मालिजे 1000 करोड का IGST लगा है तो क्या 1000 करोड पहले central government के पास में जाएगा 1000 करोड में से 42% बांटने की बात कर रहे हैं या पहले 1000 करोड के टुकुडे कर दीजिए 1000 करोड के टुकुडे का मतलब 500 करोड सेंटर government का था वो सेंटर government के पास में जाएगा 500 करोड स्टेट government का तो स्टेट government के पास में जाएगा जी हाँ ऐसा ही होगा पहले जिसका जो बनता है वो दे दो 1000 करोड गया सेंटर government के पास जरूर है लेकिन हजार क्रोड सेंटरल गौर्मेंट का नहीं है उसमें से पांसो क्रोड तो स्टेट गौर्मेंट का है तो पांसो क्रोड स्टेट गौर्मेंट को चला जाएगा जिसका भी बनता है और बाकी पांसो क्रोड सीजेस्टी फंड में जाएगा फिर इस पांसो क्रोड जो 42 प्रितिशत यहां पर इनको बाटा जाता है वैसी वाली बात यहां पर करी जाती है और international transaction को भी हम interstate के नाम से ही जान कर चलेंगे और साथ मैं इसी article कंदर यह बताया गया है कि place of supply को determine करने की power exclusively central government को यहां पर दी जाती है कोई भी transaction interstate हो गया interstate होगी यह decide करेगे exclusively central government क्योंकि अगर इसको decide करने का अधिकार state government को दे दिया जाता तो हरे state चाहता कि place of supply मेरे state में आके निकले और वहां पर लठ चल जाते और सर फूट जाते इसलिए central government ने कहा states तुम घर बैटे रहो place of supply किस state में fall करेगा इस के नियम कानून exclusively हम बनाएंगे इसमें state का participation law बनाने में नहीं होगा राइट यह सब तो इसको बाद में आता है आपका article number 366 आता है जो बताता है GST की परिभाशा क्या है GST में बताता है goods और services tax जो भी अपना गोठे service को पर लगने वाला है लेकिन petroleum product के ऊपर GST नहीं लगता उसके पीछे कारण है explanation to article number 246 capital A करके है कि अभी नहीं लगता बाद में लगेगा जब GST council चाहेगी याद रखेगा दोनों के reasoning अलग-अलग है यहाँ पर बोलते हैं फिर goods क्या है any kind of movable property को हम यहाँ पर goods की रूप में रखे चलेंगे service क्या है anything other than जो goods है वो आपका सारा का सारा service में classify किया जाएगा और उसके बाद में states क्या है जो भी आपके natural states है वो और जो states का अपना own legislature है यानि कि अपनी खुद की assembly अपना cm है उनको भी यहाँ पर हम state group में ही देख कर चलेंगे इसकी बात आगे चलके definition chapter में elaborate करने वाला हूं फिर आ जाता है आपका GST council यहाँ पर GST council एक super power body है आपको industries को को कोई भी दिक्कत होती है वो GST council को जाके approach करते हैं वहाँ पर जाकर अपना बताते कि भाई हमें यह change लाना है फर्टिलाइजर पर GST करेट 12% की वज़ाए 5% होना चाहिए ऐसा proposal लेकर पहुंच जाते हैं और notification के बाद में फिर वह act का part बनकर industry को पर applicable हो जाता है 75% की calculation कैसे करे जाती है central government का एक vote है हर एक state government का अपना अपना vote यहाँ पर दिया हुआ है उनके जो finance minister होते हैं वो उसको represent करके चलते हैं दूसरी बात यह है कि vote के अंदर weightage भी दी हुई है central government का weightage 1 by 3 की है state की weightage यहाँ 2 by 3 की दे रखी है और इन दोनों को मिला कर अगर 75% यह उससे आधिक weighted percentage favorable voting पड़ती है तो आगे recommendation भेज दी जाती है central government का हो गया एक vote state government का हो गया 31 वोट यहाँ पर आकर अब मालीजी किसी proposal के उपर 25 state agree करते हैं तो क्या किया जाएगा central government का तो भाई एक था एक vote favor में दे दिया तो एक ही vote था एक vote favor में इन्हों ने यहाँ पर दे दिया तो यह कितना निकल के आएगा one by one इतनो इतनो तो यह आ जाएगा भाई साब यहाँ पर ऐसे करेंगे और दूसरा जो है अपना वो क्या करेंगे और state के अगर बात करके चलें तो पच्छिस बटा 31 इन्टू 100 यह करेगा यहाँ से कार देता हूं यह सग्या इदर यह यहाँ पर निकल के आजाएगा तो यह आगे आपका 100% और यह निकल के आया आपका यहाँ पर 80.65 अब इनकी वेटेज दी जाती है वेटेज में आज़ादी वेटेज नहीं है one by three की इसकी है two by three की वेटेज इसकी है वेटेज के बाद इनका जो निकल के आया वो इतना आया इसका 53.77 आया दोनों को हमने जोड़ दिया जोड़ने के बाद आता 87.1 जो की more than 75% है इसलिए इस प्रपोजल पर रिकमेंडेशन आगे दे दी जाएगी इस ओके येस सर और कौनों दिक्कत वाली बात सर जी यहां पर नहीं है आगे चलें बच्चा आगे है आगे है आर्टिकल लंबर 246 साथ में 7th शेडूल की बात कर रखिये इट इस नोट रेलिवेंट आगे सम अधर प्रोविजन भी है ये भी आपके रेलिवेंट नहीं है तो कुल मिलाकर चार आटिकल यहां पर आए आटिकल 246 कापिटल ए आटिकल 269 कापिटल ए आटिकल 366 और आटिकल 279 कापिटल ए जिसमें बात की जाती है जी स्ट काउंसल के अंदर और भी बाते बताई जाती है कि भाई साथ यहां पर आकरन का जो प्रोजल है वो अपना य हैं पर करी जाती हैं तो मुझे नहीं लगता कि सी ए फानल लेवल पर कॉंस्टूशन के चैप्टर में से आपको टेस्ट किया जाएगा लेकिन इस बार पूछ लिया था छोटा से क्वेशन पूछ लिया था सम्विधान के ऊपर इसलिए चैप्टर तो आप कोई भी छोड़ नहीं सकते हैं अभी रिसेंटली एक्जाम में पूछ लिया था जो आपका भी फरवरी में एक्जाम हुआ था ना उसमें पूछ लिया था मालिक तो डेफिनेशन का चैप्टर आता है यहां लगबग लगबग 150 के आसपास की डेफिनेशन्स हैं सी जी एस्ट और आई जी एस्ट एक्ट के अंदर एंटायर जी एस्ट लॉग के अंदर आपकी जितनी भी डेफिनेशन्स हैं उनको मैंने कठ्था यहां पे कर दिया है और एक बार उन तमाम टेक्निकल वर्ड्स का मीनिंग हमें किलियर हो जाए तो फिर हम आगे चैप्टर में इस मूथ ली चलते चलेंगे क्योंकि हमें हर शब्द का मीनिंग पहले से पता होना चाहिए इस इट ओके यह सर और कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है पहले डेफिनेशन आती है इसमें आपके एक्शनेबल क्लेम की एक्शनेबल क्लेम क्या होता है और उसका क्या रोले मैं आपको बताता हूँ देखिए actionable claim आपका goods की category में रखवाया जाता है as per the definition of goods कहते किसे actionable claim किसी भी प्रकार की जो contingent asset होती है उसे actionable claim कहा जाता है जैसे की pending litigations insurance claim का पैसा lottery, betting, gambling, etc. ये सारी की सारी चीज़ें आपकी actionable claim के तहत आती है जो कि ये goods होता है लेकिन जब हम supply वाले box पर आते हैं तो वहाँ पर ये बताया जाता है betting, gambling और lottery को छोड़ कर बाकी जितनी भी form of actionable claim है वो आपकी supply नहीं मानी जाएंगी उन पर आपका GST नहीं लगाया जाएगा कारण साफ है कि betting, gambling, lottery पर पहले GST लगाया जाता था पहले एक पुराना tax state government level का लगाया जाता था इसलिए आज GST भी लगाया जाता है बाकी form of actionable claim के उपर पहले कोई किसी परकार के tax की बात नहीं की जाती थी इसी वजह से आज भी वहाँ पर कोई किसी परकार के tax की बात नहीं की जाती है उस घटना को supply ही नहीं माना जाता है वही बात आपकी यहाँ पर लिखी हुई है उसके बात में आगे बोलते हैं जिसमें की certainty होती है actionable claim में certainty नहीं होती है लेकिन जहाँ पर certainty होती है आगे है address of delivery नाम से पता लग रहा है address of delivery delivery का address जिस address पर delivery होनी है यानि कि यहाँ पर यह recipient के address की बात कर रहा है if you know the address of delivery इसका मतलब आपको goods का destination पता है और अगर आपको उसका destination पता है तो फिर आपका place of supply वहीं पर बनाया जाएगा intra या inter decide करते समय place of supply की जरुद पड़ती है उस समय हमें इस शब्द की जरुद पड़ती है कि address और delivery क्या है अगर हमें पता है तो वही place आपका place of supply वहाँ पर बन जाता है ठीक है जी तो basically जो address का recipient होता है recipient का जो address होता है जो invoice पे लिखा हुआ होता है वही होता है address of delivery आगे है address on record किसका address किसके record में recipient का address recipient का address supplier के record में आपका address मेरे record में आपने pen drive गूगल drive पर्चिस किया है आपका address मेरे record में है इसका मतलब यह हो गया I know your location I know your state, I know your city, your village अगर supplier को recipient की location पता होती है तो वैसे वाले मामले के अंदर place of supply वहीं पर बनाया जाता है तो place of supply कहो या intra, inter को decide करने के लिए इन शब्दों के हमें जिरुद पढ़ती है और address on record का मतलब हो गया recipient का address supplier के record में हो तो ऐसे किया जाता है adjudicating authority कौन से हो गई एक होती है तमाचा मारने वाली authority यहां होता है taxpayer बीच में होता है board CBIC समझाने बुझाने के लिए और फिर यहां पर होती है आपकी एक appellate authority यहां पर होती है तो adjudicating authority यहां पर है जिसमें आपके an authority which is competent to pass an order ACDC, additional commissioner, joint commissioner, commissioner यह सभी adjudicating authority के हिस्से में आते हैं लेकिन आपकी appellate authority appellate tribunal, high court, supreme court यह adjudicating authority का हिस्सा नहीं बनते हैं advanced ruling authority it's a different authority यह adjudicating authority का हिस्सा नहीं बनेगी वो तो पूछता चकेंद्र है CBIC जो clarification जारी करता है जो taxpayer और department दोनों के बीच मन मुटाब को कम करने का प्रयास करता है वो भी adjudicating authority नहीं होती है उस बात को यहां पर बताया जाता है appeal chapter में आती है revision authority आती है जो departmental appeal के लिए एक गुपत रास्ता होती है वो भी adjudicating authority नहीं है adjudicating authority का मतलब वो authority जो कि एक demand order पास कर रही है demand order यानि कि जो OIO order in original पास करती है that authority will be called as adjudicating authority agent क्या है हम अच्छे से जानते हैं कि principal agent को दे रही हो या agent से ले रही हो दोनों ही मामलों में उसे supply बनाते हैं भले ही वो आपकी FOC क्यों ना हो ऐसा हमने पहले से पढ़ रखा है agent किसे कहेंगे वो व्यक्ती जो दूसरे के बिहाफ पर काम करता है और सुनो एक बड़ा शब्द बिहाफ जिसके लिए नौकर काम करते हूं उसे मालिक कहा जाता है तो agent वो जो उसके बिहाफ पर काम करे वो कौन जिसके बिहाफ पर agent काम करे इस प्रकार से बात करी जाती है यहाँ पर agent का मतलब उस वाले agent से है जिसके through invoicing करी जाती है जिसके हिरदे में होकर इन्वाइसिंग का तार निकलता है उस वाले एजेंट को यहाँ पर हम बात करके चल रही है principal ने agent को billing करी agent आगे customer को billing करता है इस वाले agent की बात कर रहे हैं इसे responsible agent भी कहा जाता है अगर agent हवा हवाई agent है सिर्फ दोनों parties को मिलाने का काम कर रहा है supplier आदमी directly buyer को ही billing कर रहा है agent सिर्फ मिलाने का काम कर रहा है तो ये वाला agent इसके लिए यहाँ पर agent की बात नहीं करके चलता है जिसके लिए हम principal और agent की चर्चर यहाँ पर करके चल रही है मालिक Is it okay? agent का कुछ भी नाम हो सकता ब्रोकर हो, आड़तिया हो, डैल क्रिडेर, कमिशन हो, कुछ भी नाम यहाँ पर हो सकता है फरक नहीं पड़ता, बस इतना होना चाहिए कि दूसरे के बिहाब पर काम करने वाले बंदे को agent यहाँ पर कहा जाता है aggregate turnover किसे कहा जाएगा, aggregate turnover के लिए पहली बात आप उसे turnover पूछोगे तो मैं आपको अपनी sale बताऊँगा या purchase बताऊँगा तो मेरी all outward supply जो है, उनको मैं यहाँ पर aggregate turnover में add करूँगा inward supply से मुझे कोई मतलब नहीं है, चाहे वो NCM की हो, चाहे वो RCM की हो outward को छोड़ूँगा नहीं, inward को छेड़ूँगा नहीं outward होने चाहिए और supply होने चाहिए, अगर कोई घटना supply नहीं है तो यहाँ पर नहीं आएगी transfer to job worker जो होता है वो supply नहीं बनता, इसलिए वो outward supply की कटेगरी में इस calculation में नहीं आएगा, outward supply में चाहे इंटरा हो, इंटरा हो, टैक्सेबल हो या zero related हो, कैसी भी हो, outward हो और supply हो, वो यहाँ पर आपकी count कर ले जाएगे प्रेम से बोलेंगे रादे रादे, प्रिंसिपल और agent के बीच में जब supply होती है तो वो आपके agent के hand में count करी जाती है, ना कि principal के hand में count करी जाती है अगर principal आदमी, मुख्य आदमी, job वर करके यहाँ से अपना माल बेच दे तो वो भी principal की ही, outward supply में count किया जाता है जो clubbing की जाती है, all India based पर clubbing की जाएगी, pan based मेरा एक permanent account number है, all India में 10 मेरे premises हैं तो 10-100 premises का outward supply एकठा करके add किया जाएगा सबसे महत्वपूर बात, aggregate turnover निकालते समय, GST और compensation says तो exclude रहेगा, लेकिन पुराने taxes आपके शामिल ही रहेंगे पुराने tax शामिल रहेंगे, इसका मतलब यह हो गया कि माल लीजिए यहाँ पर value आ रही है आपकी 100 रुपे की, excise duty tobacco की बात कर रहे है 10 रुपे की है, 110 ही हो जाता है आपका, उसके उपर GST की बात करे जाती है फिर CES की बात यहाँ पर करे जाती है, आप मुझे बता सकते है aggregate turnover निकालने के लिए कौन सी value को पकड़ू, 100 को पकड़ू, या 110 को पकड़ू जी आपको 110 को पकड़ना है, यानि कि जिस तरह से accessible value निकालते हैं, उसी परकार से उस वाली value को आपको पकड़ के चलना है पुराने taxes, aggregate turnover निकालते समय, include रहेंगे, शामिल रहेंगे, GST और compensation says आपका शामिल नहीं रहेगा इस परकार की बात यहाँ पर आपकी करी जाती है, उसके बाद में आगे निकल के आते हैं मालिक, यहाँ पर और भी कई सारी बात निकल के आते हैं, like taxable supply क्या है, जिस पर GST आपका लेवी होता, वो taxable supply है exempt supply क्या है, जो nil rated है, वो exempted supply है, जो 100% exemption notification का शिकार है, वो आपके exempted supply है, जो non taxable है, शराब और petrol, डीजल, एटसेटरा, यह भी आपके exempted supply का हिस्सा ही आकर बनते हैं जीरो rate supply क्या है, एक्सपोर्ट supply को जीरो rate supply के नाम से जानते हैं, चाहे आपने actual में एक्सपोर्ट किया हो अबरॉड के लिए, या फिर आपने SZ के developer या उसकी unit को supply किया हो, इसको भी हम जीरो rate के इस नाम से ही जानकर चलते हैं उसके बाद में नमबर आता है यहां पर एग्री कल्चरिस्ट का, एग्री कल्चरिस्ट कौन होता है, कौन हाथ होता है किसान आदमी, जो खेतों में खुद मेहनत करता है, वो किसान, जो जान हतली पर लेके चले वो राजपूत, ऐसे ही जो खेतों में काम करें, वो व्यक्त या परिवार के सदर से मैनेज और सुपरवाइज करते हैं तब भी ऐसे व्यक्ति को किसान कहा जाएगा किसान अगर इंडिविजिल या हुफ के रूप में है तो वो गेट नमर चार से बाहर हो जाता है उसे टैक्सिवल पर्सन नहीं कहा जाता है इसलिए परिवाशा हमारे लिए देखनी आपर जरूरी हो जाती है अगर एक किसान आदमी एक्सक्लूसिवली किसानी ही कर रहा है जी एस्ट के दारे से मुक्तल लेकिन अगर वो व्यक्ति किसानी के साथ साथ अपनी शेर में दुकान भी चला रहा है तो दुकान का टरनोवर फिर वो exclusively किसानी में नहीं आया तो फिर उसकी जो खेती बारी है वो और उसकी दुकान का टरनोवर है वो दोनों को जोड़ दिया जाएगा जोडने के बाद aggregate टरनोवर निकालेंगे अगर उसका aggregate टरनोवर threshold limit से जादा जा रहा है तो फिर ऐसे बंदे को भी registration की बात यहां पर करवाई जाएगी तो ऐसे दुकानदार उसे GST अपना भरना पढ़ जाएगा और aggregate टरनोवर निकालते समय उसकी फसल के value को भी जोड़ दिया जाएगा वैसे करके यहां पर बात करी जाती है उसके बाद में यहां पर एक word आया था कि family family किसे कहेंगे तो family के अंदर भाई कौन कौन आ गए पती पतनी यह तो हैं family का हिस्सा और बचे पती पतनी और मतला हम दो हमारे दो यह तो unconditional always family का हिस्सा है ही है लेकिन इसके साथ साथ माता पिता भाई बहन माता पिता और भाई बहन और दादा दादी यह परिवार का हिस्सा तब बनेंगे अगर यह आपके उपर dependent हैं तो if they are dependent on you wholly dependent on you only then यह आपके परिवार का हिस्सा बनेंगे लेकिन हम दो हमारे दो always चाहे वो dependent हों या ना हो अपिलेट अथर्टी क्या है अपिलेट अथर्टी वही जिससे अपके इंकम टेक्स के अंदर CIT अपील होता है वैसे यहां पर आपके अपिलेट अथर्टी होती है अपिलेट ट्रबनल जिससे इंकम टेक्स के अंदर ITAT होता है यहां पर आपका GST अप्ले ट्रेमिनल रखवाया जाता है अपॉइंटी डे का मतलब हो गया एक जुलाई 2017 जिस दिन जीस्टी इस धर्थी पर आया था उसके बाद असेस्मेंट क्या असेस्मेंट प्यार की तरह होता जिसे एक तरफा प्यार भगोडा प्यार दुबारा प्यार हैं ऐसे करके तो वो नहीं सुना आपने एक लड़की थी दीवाने से गलियों से गुजरा करती थी शायद कहना था कुछ इसको जाने किससे टड़ती थी जब भी मिलती थी मुझसे तो बस यही पूछा करती थी यह असेस्मेंट कैसे होता है और मैं सिर्फ यही कह पाता क्या कि डिटर्मिने एसेस्मेंट फटा फटावाला असेस्मेंट फटाफटावला प्यार स्कूटिनी दौबारा प्यार रियसेस्मेंट आफ नोन फाइलर रेटरंगिंवन नहीं सेस्मेंट ओफ नॉन डरिश्टेंध यह इनॉन फंटा। non change, इस मूदा बै जिज्ज्मिंट बैजीज्मिंट क मतलrest explosive एक तरफब प्यार तो एक तरफब यार भी है दुमारा प्यार भी है कच्छा प्यार खुद,से प्यार दुमारा प्यार फटा फटा वाला प्यार अलग- любपरकार का अलग अलग परकार के यहां पर assessment की बात यहां पर करी जा रही है वैसे करके उसके बात मैं आते हैं आपके associated enterprises इन शब्दों का इस्तिमाल किया जाता है time of supply chapter के अंदर जाकर मालिक वहां इसकी चर्चा करी जाती है क्या चर्चा करते हैं वो कहता है section 92-f income tax act के अंदर जो associate enterprises का मतलब दे रखा है वही यहाँ पे लिया जाएगा example के दौर पर अगर एक दूसरे में 26% से ज़्यादा hold करता है तो आपस मनको भाई-भाई कहा जाता है time of supply में special provision इसके लिए यहाँ पर यह दे रखा है कि अगर import of service की जाती है और in between associate enterprise की जाती है तो वहाँ पर जो time of supply निकाला जाएगा वो ऐसे निकालेंगे कि payment कि payment की date हो गई वो date और और bookish entry की date in the books of recipient whichever is which ever is earlier वो यहाँ पर आकर time of supply बना दिया जाता है प्रेम से बोलेंगे राधे राधे ठीक है साहब हाँ जी आगे बात करते हैं audit audit का मतला audit ही होता है और क्या examination of books of account हो गया जी authorized bank हम किसे बोल के चलते हैं यहाँ पर authorized bank किसे कहा जाएगा बोलो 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 हाँ जी तो authorized bank यह वो वाले bank होते हैं जो GST portal से tied up हैं जब हम GST का payment करते हैं तो portal पर दिखता है कि which bank you are selected करीब 26 27 banks हैं जिनकी list GST portal पर available है जिनके थ्रो जी एस्ट का tax का interest का इन सभी का payment किया जाता है तो जिन मलब जिनके payment gateway connected है GST portal के साथ उनको यहाँ पर authorized bank कहा जाता है ठीक है जी यह सर authorized representative कौन है जो हमें represent करे किसी authority के सामने हो हमारा employee हो सकता है वो हमारा भाई हो सकता है वो हमारा रिष्टदार हो सकता है उसे हम एक authorization letter बना और अधर देते हैं और वो हमें किसी भी authority के सामने जा कर represent कर सकता है ये एक GST प्रेक्टिशनर भी हो सकता है हम GST practitioner को भी authorize करके अपने आपको represent कराने के लिए किसी अधिकारे के समक्ष भेज सकते हैं जो GST practitioner होगा वो हमारे ब्याब पर सारा काम कर सकता है वो return भी file कर सकता है GST का payment भी कर सकता है और refund claim कर सकता है composition के लिए off for कर सकता है बहुत सारे काम हमारे ब्याब पर कर सकता है और ऐसे वाले व्यक्ति को यहां पर हम authorized representative के नाम से बुला कर चलते हैं प्रेम से बोलेंगे राधे राधे चलें आगे हाँ जी चलो सी बी आई से सेंट्रल बोर्ड अफ इंडारेक्ट आượng taxes and customs के नाम से इसको जाना जाता है यह बोर्ड जो भी सिकलिक दो होते हैं एक सीबीडीटी हो गया इक अपना सीबी आई सीध हो गया तो वैसे कर करके सकी बात यहां पर करी जाती है तो इसका क्शा diff Corin आप सिकलि जब taxpayer और आपका यह जो तो टाइम टाइम पर ये क्लेरिफेकेशन के लिए सर्कुलर्स जारी करता रहता है ताकि दोनों पार्टीज के बीच में समनवे बना रहे, कॉडिनेशन बना रहे, मेल भाव बना रहे, आपसमें जगडा ना हो बिजनेस के जो परिभाशा है ये आपके लिए खुद पढ़नी है और मुझे बताना कि ऐसा क्या है जो बिजनेस वर्ड के अंदरे नोंने कवर नहीं किया, इच और अवरिटिंग इस कवर्ड अंडर दा वर्डिंग्स बिजनेस, एक परिभाशा हुआ करती थी बिजनेस वर कि यार हमारा खेल ही पूरा ही है कि आउट्पुट टेक्स और इधर साइड में हमारा इंपुट टेक्स हो गया, इनपूट टेक्स एक रिदे मुख करते हैं, इनवार्ट सप्लाइ में या तो गोड्स लेकर आएंगे, तो गोड्स या सर्विच जो भी लेकर आ रहे हैं, that must be used for the purpose of business या intended to be used for the business. Business के इस्तिमाल कर रहे हो या करोगे ऐसा होना चाहिए आपका इरादा. अगर ऐसे आपके इरादे हैं तो हम इनका classification कर देते हैं. गुड्स को दो काटेगरी में माट दिया जाता है, input और capital goods. अगर आपका जो गुड्स खरीदने में expenditure, capital expenditure था, गुड्स खरीदने में expenditure, capital expenditure था, तो उसको capitalize करते हैं, capital goods बोलते हैं. अगर आपका revenue nature का expenditure था, तो उसे यहाँ पर input के नाम से जाना जाएगा, और accordingly उस पर जो भी हमने tax चुकाया है, जो भी input tax था, उसका credit हम अपनी किताबों के अंदर book कर लेते हैं, उसका credit हम अपनी किताबों के अंदर book कर लेते हैं, और वो अपना input service यहाँ पर कहा जाता है, तो वही वाली बात आपकी हाँ है, कैपैक्स है और business अंदी है, तो capital goods, revenue expenditure, business अंदी इस्तिमाल हो रहा है, तो फिर आपका बन जाएगा यह input और किसी भी तरह की service है, business purpose के लिए इस्तिमाल हो रही है, या होगी, तो उसे यहाँ पर आकर input service का दर्जा दे दिया जाता है, प्र वो व्यक्ति जो basically बन जारे होते हैं by nature, उनका दूसरे state में कोई इस्थाई ठिकाना नहीं होता है, और वो ऐसे भटकते रहते हैं, तो सरकार ऐसे व्यक्तियों से हर हाल में GST वसूल करना चाहती है, इसलिए इनके लिए special provision बना कर दिये हुए हैं, five days in advance GST में registration करवाना है, five इसका registration advance में कर रहे होते हैं, तो वहीं बीच में आता है कि are you casual taxable person, registration के दोरान ही, हाँ बोलते ही आपके सामने आ जाएगा, भहिया जो payment किया है उसकी detail दीजिए, payment कर दोगे तो ही आगे आप बढ़ पाओगे, वरना आपका registration पूरा नहीं हो पाएगा, ठीक है साहिब, तो इनके बाद में इनको जो registration certificate मिलता है, वो 90 plus 90 days के लिए मिलता है, mandate registration section 24 के अंदर इनका करवाया जाता है, दस भी सलाग किलिमिट इनको पर applicable नहीं होती, जहां तक सवाल है return का, तो return के form अपने जो normal है, GSTR 123 वही फाइल करने होते हैं, हाला कि इन्हें annual return फाइल करने के आवशक नहीं होती है, वैसा वाला सीन यहां पर आता है, तो casual taxable person वो है जो दूसरे state के अंदर कारूबार करने के लिए जाता है, और उस state के अंदर उसका कोई स्थाई ठिकाना नहीं है, ऐसे वाले बंदे को जो occasionally गया है दूसरे state में कारूबार करने के लिए, ऐसे करके यहां पर बातकरी मालिक जाती है, उसी तरज पर आता है आपका non-resident taxable person, इसी तरज पर आपका निकल कर आता है जी, फरक बस इतना होता है कि यह बंदा विदेशी है, यह विदेशी से देश में आता है, जो occasionally इंडिया में business करने के लिए आ रहा है, और इंडिया में उसका कोई किसी प को बताया था कि वैसे तो जो registration होते हैं, वो pen based होते हैं, पर अंतु इस विदेशी के पास में permanent account number नहीं होगा, आधार नहीं होगा, इसलिए इसका जो registration होता है, वो passport के आधार पर करवाया जाता है साहब, और तमाम provisions इसके लिए भी वैसे ही लागू होते हैं, five days in advance registration हो गया, five days in advance estimated net GST liability का payment हो गया और jurisdiction certificate होता है, वो limited period clean को दिया जाता है, जो max to max 90 plus 90 days तक के लिए हो सकता है, 180 दिन से उपर अगर आप business run करते हो, you need to have a regular or normal registration जहां आपका regular provigency आपके उपर applicable हो जाएंगे, वैसे करके यहां पर बात करी जाती है, आगे बूलता है भाई सब central tax क्या है, और विसी बात है आपका CGST ही central tax है, CES का मतलब compensation CES हो गया, CES और cost accountant की बात कर रहे हैं, commissioner का मतलब commissioner या principal commissioner की बात हो गई, commissioner in board, अब ये क्या मामला है जी, commissioner in board का मतलब हो गया भाई साब, जो commissioner board में बैठा है, commissioner या joint commissioner जो बैठा है board, यार तरी का फैर मिरिस्टर बैठा है, जो power में है, तो भाई सब जो commissioner board में बैठा है, वो commissioner board हो गया, common portal, ये बात मैं आपको already बता चुका हूँ, common working days, तो working days होने चाहिए common, common किस के लिए, central government के लिए, और concerned state government के लिए, अगर कोई particular day, concerned state government, suppose I belongs to UP, तो UP और central government के लिए, दोनों के ल common working day, ठेक है, अगर मैं दिली से तालुक आत रखता हूँ, तो दिली, अगर दिली मेरा registration है, तो दिली और central government, इन दोनों के लिए, जो day working है, दोनों के लिए, उसे बूला जाएगा common working day, concept इसलिए निकल के आता है, कि जब आप registration के application डाल देते हो, तो जिस भी state से आप तालु दोकात रखते हो, उस particular state में और central government का अगर दोनों का working है, तो three working days के अंदर अंदर आपको registration certificate आ जाएगा, नहीं तो dim to be granted वहाँ पर consider कर लिया जाता है, competent authority क्या है, competent authority आपके ये MCD, DDA, architect, etc. जो basically completion certificate देते हैं, completion certificate के अधर पर ये tag किया जाता है, कि जो property की sale हुई है, वो under construction property की sale हुई है, या फिर constructed property की sale करी गई है, उसी के आधार पर इसारी जर्चा आपकी करी जाती है, प्रेम से बूलेंगे, राधे, राधे, ठीक है साब, yes sir, आगे बोलते हैं, composite supply की यहाँ पर बात करी जाती है, composite supply वो होती है, जिसमें P&T test आपका पूरा हो जाता है, P&T test का supplies हो, naturally bundled हो, और P for one of the supplies, उसके अंदर principal supply होनी चाहिए, अगर ऐसा है, तो उसको composite supply के नाम से जानते हैं, और उसका जो classification है, वो principal supply के तहत करवा दिया जाता है, पूरे bundle को principal supply के नाम से बुलाया जाता है, उसके बाद में आगे बात करते हैं, यहाँ पर आकर मालिक, consideration किसे कहा जाएगा, सब consideration जो होगा, जो बदले में जो कुछ भी मिला, आपने कुछ activity की, बदले में जो कुछ भी आया, उसे consideration के नाम से हम लोग जानते हैं, consideration monitoring, non monitoring किसी भी तरह का हो सकता है, किसी भी form में हो सकता है, फरक नहीं पड़ता है, लेकिन ध्यान दीजिए, क्या security deposit भी आप जैसे time पर adjust, जब जितना पैसा adjust होगा, तब उतना amount consideration का part बना दिया जाएगा, और GST के दायरे में आ जाएगा, जो government subsidy आपकी होती है, इनका क्या scene रहेगा साहिब, सब government subsidy के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखिए, valuation chapter में भी जाकर देखते हैं, जो government subsidy होती होत रहती है, अगर वो exclude रहती है, valuation part पर, तो फिर उसको यहां consideration बनाने से कोई औचित्ते नहीं बनता है, लेकिन हाँ, non government subsidy जो होती है, वो आपकी include रहती है, valuation part के लिए, उसको consideration यहां पर बना देना चाहिए, वैसे ही वाली बात आपकी यहां पर लिखी हुई है, साथ में recipient की परिवाशा भी पूछी जा रही है, recipient किसे कहा जाएगा, the person who is liable to pay, the person who is liable to pay consideration, उसे recipient यहां पर कहा जाएगा, लेकिन अगर supply FOC हो तो क्या होगा, अगर FOC तो the person to whom I have delivered the goods or rendering the services, that person will be called as a recipient of goods or services, और इसमें का agent अगर कोई है, तो इसको भी यहां पर शामिल किया जाएगा, व प्रेम से बोलेंगे राधे, राधे, जी, continuous supply of goods, continuous supply of goods का मतलब क्या होता है, और कहाँ पर इसका استعمال किया जाता है, जहाँ पर goods की लगातार supply हो रही हो, या रुक रुके भी हो रही हो तो भी चलेगा, चाहे पाइप्लाइन के माध्यम से हो रही हो, चाहे रोड के माध्यम से हो रही हो, कैसे भी हो रही हो, लगातार हो रही हो, और जहाँ पर periodically invoice issue किये जाते हो, तो उस तरह के situation को हम बोलते हैं, continuous supply of goods, invoice का जब चैप्टर आता है, तो वहाँ देखने को मिलता है, कि ऐसे वाले मामले के अंदर invoice आपको कहां issue करना होता है, section 31 बोलता है, कि ऐसे वाले मा होता है, कि अगर आपने payment हिसाब के date से पहले कर दिये, तो फिर payment के date पर आपको invoice issue करना mandatory हो जाता है, इस तरह की चर्चा वहाँ पर करी जाती है, उसके बाद माता है, continuous supply of services, पहली बात, service लगातार होनी चाहिए, या recurrent जैसे बारिश होती है, एक तो मूसलाधार बारिश होत या फिर आपकी continuously हो, या फिर recurrent nature की हो, दोनवाएंगी, नमबर दो, नमबर दो यह कि उसमें एक agreement आपका होता है, और उस agreement के अंदर periodic payment के obligations होने चाहिए, अगर ऐसा कुछ है, तो फिर वो आपकी supply को हम continuous supply of service मान कर चलते हैं, ऐसे वाले मामले के अंदर, जो invoice का chapter है, उसमें provision यह लिखा आता है, कि invoice हमें किस point of time पर issue करना होता है, तो जब जब payment due हो रखी होती है, as per the agreement, उस इस date पर आपको invoice raise करना mandatory हो जाता है, लेकिन अगर agreement से due date reflect नहीं हो रही होती है, तो ऐसे वाले मामलों में जब जब payment हो जाती है, तब तब उसका invoice issue किया जाता है, या फिर agreement स कोई milestone दिख रहे होते हैं, कि यह milestone की पूरती होने पर हम payment करके चलेंगे, तो वो milestone की पूरा होने पर invoice raise करना mandatory हो जाता है, ऐसे करके वहाँ पर बात करी जाती है, ठीक है जी, yes sir, उसके बाद में अगला point आता है आपका convince का, convince का मतलब जितने भी transportation के माध्यम होते हैं, सारे के सारे आपके convince world के अंदर ही शामिल किये जाते हैं, ठीक है sir जी, कोई दिकत वाली बात यहां तक तो नहीं है, उसके बाद आगया येगा, cost accountant का मतलब क्या है, cost accountant का मतलब cost accountant से ही है, council का मतलब क्या है, council means GST council हो गया, जो कि article number 279 capital A के तहत आपकी बनाई जाती है, credit note और debit note, यह होता है आपका ये invoice, invoice का एक है दाया हात, जो debit note कहा जाता है, एक होता है बाया हात, जो इसका credit note कहा जाता है, main invoice के अंदर कुछ भी अगर बढ़ाना है, तो debit note कुछ भी घटाना है, तो credit note का इस्तिमाल किया जाता है, इसमें positivity है, इसके अंदर negativity है, कैसे, अगर मालेजी आप को वो चीज बता रहा हुं सरबी भढ़ाने के लिए हम बताए क्या करेंगे हां हाँ बताऊ ना क्या करों अगर अंडर वयल्यू कर दिये तो बढ़ाने के लिए आपकी डैबिट note issue करना पड़ता है और जब debit note आपका issue हो जाएगा तो फिर वो upcoming जो आपका GSTR 1 जाना है उसके अंदर वो आपका update करवा दिया जाएगा classes के दौरान मैंने आपको बता रखा कि किस प्रकार से GSTR 1 के अंदर debit note को दिखाया जाता है तो debit note उसके अंदर दिखा देंगे जैसे GSTR 1 के माध्यम से debit note पहुंचेगा आपके portal पर तो वहाँ पर जाकर जो आपका e liability register है उसमें भी value आपकी add हो जाती है उसमें liability आपकी add हो जाती है e liability register के अंदर दूसरी side में जो आपने GSTR 1 फाइल कर दिया है उसके आधार पर जब GSTR 2A के अंदर recipient को information पहुंचती है तो उसके आधार पर वो बंदा अपना ITC claim करता है और उतने amount का ITC उसका e credit leisure accordingly update करवा दिया जाएगा तो debit note से main invoice की value बढ़ी supplier का e liability register में liability बढ़ गई और सामने वाले का credit भी बढ़ जाता है ऐसे करके इसका opposite होता है credit note अगर मालीजे किसी कारणवश आपकी main invoice में over billing हो गई है तो वैसे वाले मामले के अंदर से कम करना पड़ेगा कम करने के लिए tool इस्तिमाल किया जाएगा credit note का जैसे credit note issue किया जाएगा ध्यान देजिये चुकि main invoice supplier ने issue किया था इसलिए debit or credit note that is issued by the supplier only that will be relevant in GST scenario recipient अगर issue करता तो उसका GST में कोई लेना देना नहीं होगा तो recipient ने यहाँ supply ने यहाँ पर credit note अपना issue कर दिया अब क्या होगा जैसे credit note को invoice के साथ merge करोगे यह उसकी value को घटा देगा जैसे upcoming GSTR 1 के अंदर शो किया जाएगा GSTR 1 के अंदर जाएगा तो जिसके e liability register के अंदर जो supplier की liability है इसकी liability भी घट जाती है और फिर ए credit note GSTR 2A के म कम हो जाएगा तो जो credit note है जहां पर भी जाएगा वो कमा वेशी करके चलेगा negativity ही फैलाएगा अंडर value का invoice कब कट जाता है उसके अलग अलग reasons हो सकते हैं आपने goods की जो unit rate था उसे कम लगा दिया tax credit कम लगा दिया कोई और भी वजह हो सकती है और over invoicing कैसे हो जाती है आपने GST का rate ज्यादा charge कर लिया unit rate ज्यादा charge कर लिया या quantity में कुछ आगे पीछे कर दिया किसी भी कार्ण से over invoicing हो सकती है अगर माल reject हो जाता है तो आपको पुराना invoice बिलकुली खतम करना पड़ेगा तो वहाँ पर आपको credit note issue करना पड़ता है वैसी वाली बात आपकी यहां प earlier वहां तक आप credit note issue कर सकते हो वैसी वाली बात पताई जाती है उसके बाद में यह हमारे तमाम चर्चा होने के बाद में अगली definition आती है deemed export की deemed export का मतलब हो जाता है कि जब एक manufacturer in India है refund वाले chapter में इन पर detail में चर्चा की जाएगी क्योंकि वहाँ पर एक होती है zero rated supply और एक होत export दो अलगलग concept वहां पर चलते हैं तो जो आपका dimmed export है when we are supplying goods to 100% EOU, HTP, STP, etc. it is called as dimmed export और refund वाले chapter में इसका treatment यह रखा है कि इस तरह की transactions पर always GST आपका चार्ज किया जाएगा और जहां तक सवाल है कि उसका आगे treatment क्या होगा तो treatment में या तो recipient आदमी उस GST का credit book कर ले बा वो कुछ भी नहीं करना चारा तो recipient बोलेगा भाई सब मैं कुछ नहीं कर रहा, supplier को authorize करेगा कि आप refund claim कर लीजिएगा, तो supplier यहां पर refund claim उस GST का कर सकता है, तो इस प्रकार का treatment आगे देखने के लिए हमें इसका मिलता है, designated authority इसका कहीं कोई relevance नहीं है, document का मतलब electronic manual कैसा भी हो, drawback का मतलब duty drawback से है, जिसे हम custom lock के अंदर अपना पढ़के चलते हैं, e cash leisure हो गया आपका, यह था छोटी मोटी बात है, e liability register, यह सारी बात होगे, e commerce का मतलब हो यह अपना, e electronic जो portal है, e commerce operator, flip card, etc, यह सब हो गया, exempt supply की बात हम अल्रेडी कर चुके है, family का मतलब अल्रेडी central government, compensation says, GST practitioner की बात हो गई, इंडिया का मतलब क्या है, इंडिया में आपका जो भी land part of India, वो इंडिया है, 12 nautical mile तक का जो पानी है, वो भी आपका इंडिया की सीमा में ही count किया जाता है, उसके ओपर के हवा, नीचे का पाताल, सब कुछ इसके अंदर ही count किया जाता है, उसक वर्डिंगली वहाँ पर भी GST की चर्चा करी जाती है, उसके बाद चर्चा को और आगे बढ़ाया गया, मालिक और और आगे चलके क्या बोलते हैं, भला सुनिये महारी बात, IGST Act हो गया, ठीक है जी, इंटी ग्रिडिट एक्स का मतलब IGST हो गया, इंपट ऑलरी बात कर इंटी सी के चैप्टर में महान कॉंसेप्ट आता है, इंपुट सर्विश डिस्टिबूटर का, तो यहाँ पर परिभाशा क्या है, बिल के बदले में, बिल दे, तो सौदा हमसे एक, यहाँ पर हो गया ISD, सेपरेट रिजिस्टेशन होता है, सेपरेट अपना मेंडिटी र बात नहीं होती है, अपनी अलग से GSTR 6 में रिटर्न जाती है, सारक ट्रीटमेंट अलग होता है जी इनका, इनका काम क्या है, थर्ड पार्टी, जो की सर्विस दे रही होती है, अपनी इसकी ब्रांच यूनिट्स को, और यहाँ पर जो बिलिंग है, जो और वो सब इनके थ चलूंगा ना, कamment बीकश्ट करूंगा कॉंस्टिंग वाले सरने बताया होगा और टेक्स कॉंपोनेंट को भी करके चलूंगा, तो अगर मालेजिए सबके नाम की अलग-अलग बलिंग आय तो जिसके नाम की जितनी बिलींग आई यह उतना उसको पकड़ा दूंगा, अगर input tax क्या है input tax क्या है देखिए अगर NCM की supply ले रहे हो तो GST जो आपका invoice में लग कर आ रहा था वही आपका input tax है अगर RCM की supply ले रहे हो तो जो आपको अपने जेब से भरना पड़ा वो आपका input tax है अगर आप import of goods कर रहे हो तो जो आप custom department को पे कर क्या है वो आपका input tax है और अगर मालीजी आप composite supplier से लेकर आ रहे हो तो वैसी वाले स्थिती में आप से कुछ भी चार्ज नहीं किया जाता है वो supplier अपने आप अपनी जेब से 1% सरकार को भर देता है तो क्या वो मेरा input tax होगा जी नहीं वो मेरा कोई input tax नहीं हो मुझसे चार्ज नहीं किया गया है और मैं उसका credit book नहीं कर सकता क्योंकि मैं चुर्थ सर्फ input tax का भी book कर सकता हूं के an input tax credit का जब 이식ामिल जाता है तो उसे बोल देते हैं input tax credit आगए बोलते हैं बहाई साब यहां पर आकर कि देखिए input tax credit हम जानते हैं इसके बारे में section 49 मैंने और पेमेंट चैप्टर के अंदर बताता है कि input tax credit का इस्तिमाल हो सकता only for the payment of output tax के लिए किसी और के लिए नहीं तो अगर माली जी मैंने RCM के अंदर supply ले रहा हूं और RCM के अंदर में tax भर रहा हूं तो यह tax में मेरा input tax से होगा क्योंकि आम के पेड़ पर आम लगता है के लिए के पेड़ पर केरा लगता है इन्वार्ड supply है तो जो जनम लेने वाला होगा वो आपका input tax ही होगा तो input tax को पहले मैं pay कर दूँगा क्या इसको pay off करने के लिए मैं मेरा कोई IT से इस्तिमाल कर सकता हूं the answer is no because it is my input tax not output tax तो it has to be paid in cash और payment मैंने कर दिया क्या मैं इसका credit भी ले सकता हूं कर देगा तुमियो माता पिता तुमियो recipient ही माता है recipient ही पिता है पिता के रूप में GST का payment कर रहा है RCM के अंदर और माता के रूप में उसका credit भी अपनी किताबों के अंदर book करके चल रहा है उसके बात बोलते हैं intra state supply of goods यह बात हमारी आगे चलकर हो जाएगी जहां पर कोई किसी प्रकार का border नहीं आता उसे intra state बोलते हैं intra state service का हो गया invoice यह tax invoice की बात है अपनी आएंगी आगे निकल के कि जो section 31 के अंदर जिसकी जिकर किया जाता है उसे ही invoice यहां पर कहा जाता है inward supply का मतलब जो supply आप ले रहे हो supply जो भी आपने लिए चाहे acquire कर के लिए चाहे lease पर ली licensing पर ली with consideration without consideration जो भी whatever you have receiving supply that will be called as your inward supply job work क्या है job work हम सारे काम में खुद पारंगत नहीं होते हैं कुछ काम हम outsource भी करते हैं तो जो काम हम outsource करते हैं दूसरे के लिए उस activity को उस work को job work कहा जाता है और करने वाले बंदे को job worker कहा जाता है जहां तक GST के provisions का सवाल है when I am transferring my goods to a job worker that transaction will not be considered as supply and no question of GST at all and the person doing any activity on my goods the activity may be called as a supply of service as per schedule number 2 even though the person mix any goods like color etc तो वो अपनी service भी दे रहा है goods भी mix कर रहा है तो वहां पर आकर schedule 2 आ जा तो वो बताता है कि भाईया job worker ने जो भी activity किये that activity will be called as a supply of services और उसके उपर GST बंदे को देना पड़ता है अगर वो threshold limit से बाहर निकल रहा है तो तो उसमें job worker service का supplier बन जाता है और ये वाला बंदा जो job charge का payment करेगा इस बंदे को वहां पर recipient बोल दिया जाता है दूसरा काम खतम होने के बाद जब हमारा goods हमारे पास lot कर आएगा तो क्या वो सप्लाई बनेगा the answer is no job worker को जो माल दे रहे हैं तो जीस्टी नहीं आ रहा है तो जीस्टी नहीं लेकिन जो job worker ने अपना काम किया है उसे एक service के तौर पे consider किया जाता है और उस जीस्टी में local authority का कोई समावेश नहीं है local authority ने अपने कोई भी tax का त्याग नहीं किया था जब जीस्टी आया था यह सिब दो लोगों का ही समावेश था central government और state government का इसी कारण से जीस्टी में local authority का कोई share नहीं बनता क्योंकि local authority इस खेल में शामिल थी ही नहीं location of recipient of service तो recipient of service के अंदर दो आती है या तो उनका business place या unka residential place business place के अंदर या तो head office head office नहीं तो फिर उनका جो head office या branch office which is more connected और अगर कुछ भी नदे रखा हो head office branch office या जो more connected हो और कुछ भी न रखाओ तो फिर अपना जो residential office residence का जो address होता है उसे यहाँ पर consider किया जाता है usual place of residence usual place of residence का मतलब होता है जहाँ पर अक्सर बंदा वो रहता है और company के case में usual place of residence का मतलब होता है जहाँ पर company का incorporation करवाया गया है उस वाले place को बोलते हैं of supply की भी यहाँ पर रखवाई जाती है manufacturing किसे कहते है manufacturing आपना है लेकिन हार प्रोसस manufacturing process नहीं होते वेलकुल उसी तरीके से जैसे gold गोल्ड सोना पीले होता है लेकिन हार पीली सोना नहीं होती है तो process का नाम है लेकिन process लगने के बाद ये process एक manufacturing है या नहीं है ये depend करता है किस चीज पर depend करता है मालिक मैं आपको बताता हूं समझाता हूं देखिए ये process लगने के बाद जो भी resultant commodity है अगर उस commodity का कोई नया use निकल के सामने आ जाता है एक नया नाम एक नया use निकल के आता है which was which it did not bear earlier जो पहले संभाव नहीं था तो इस activity को manufacturing activity कहेंगे otherwise manufacturing activity से नहीं कहा जाएगा market value का मतलब है आपकी open market value mixed supply का मतलब क्या है वो supply जो की composite supply की category में नहीं आती उस परिभाशा में नहीं आती है उसे हम यहाँ पर mixed supply के नाम से जानते हैं और mixed supply का जो classification होता है वो अकड़ बकड़ बंबे बोल से किया जाता है कि उनमें जोंस इसी वाली supply का highest rate of tax है उसके अंदर इसका classification करवा दिया जाता है जैसे मान लीजिए यहाँ पर यह आइटम हम जो composite supply होती natural bundling होती है उसका treatment inner circle के मताबिक देते हैं कि भाईया देख लो कौन सा वाला मुख्य सप्लाई है लेकिन सारे कि सारे अपने आप में मुख्य हो तो आपकी mixed supply आती है और mixed supply के अंदर outer circle में आकर देखते हैं भाईया दिये देख लो किसका rate कितना है जिसका highest rate of tax होगा उसमें इसको classify करवा दिया जाएगा money क्या है money ना goods है ना service है money कुछ भी नहीं और वैसे money सब कुछ भी है उसकी बना कुछ होता भी नहीं है ठीक है जी तो money money या ना goods है ना service है लेकिन activities in relation to money जो होती है वो आपकी service के अंदर यहां पर cover हो जाती है इसलिए money क्या है यह meaning जानना हमें जरूरी है moreover जो consideration होता है वो भी आपका monetary form और non-monetary किसी form में हो सकता है इसलिए money का जानना जरूरी है कि money कहते किसे हैं तो series अपार्ट बात यह है क कोई भी वो चीज जिसकी face value और market value बराबर हो जिसकी face value और market value बराबर होती है उस हर एक चीज को हम money का रूप दे के चलेंगे check demand draft face value market value बराबर चेक है 99999 रूपे का उसकी market value उतनी ही है 99999 रूपे शेयर्स face value और market value और लग है यह आपका नहीं हो सकता जो currency है dollar हो चाँ इंडियन रूपीज हो चाँ 20 रूपे का note face value market value बराबर होती है वो आपकी यहाँ पर money कही जाती है outdated currency 500,000 रूपे के note जो बंद हो गए उसकी जो face value 500,000 रूपे है लेकिन market value 12 रूपे किलो है इसलिए यहाँ पर इसे money नहीं कहा जा सकता है ठीक है जे आगे बात करते है motor vehicle का मतलब motor vehicle से है और जनरली इसका जो जिकर आएगा वो आपका ITC चैप्टर में आता है क्योंकि वहाँ पर जनरली motor vehicle का ITC अलाओ नहीं किया जाता है non-resident taxable person इसकी चर्चा हमारी already हो चुकी है casual taxable person के साथ में आगे बोलता है मालिक यहाँ पर आकर कि भाई यह बताईए taxable supply of goods or services और non-taxable में अंतर बताईए हम कहते भाई सब यह देखो नाम से ही पता लग रहा है taxable supply of goods or service कोई चीज यहाँ पर होने के लिए क्या होना जरूरी है उसका उसका देखिए यहाँ पर भाई सब गुट्स या सर्विस होना जरूरी है इनमें से कोई एक हो supply हो और taxable अगर यह तीनों की तीनों बाते पूरी होती हैं तो ही हम उसे taxable supply of goods बोलकर चलेंगे तो यहाँ पर sale of money और security की बात करी गई तो यह आपकी good service में ही कुछ भी नहीं होती है इसलिए आपकी taxable supply of service नहीं बनेगी इस प्रकार से और भी example दे रखे हैं इसी तरीके से आपकी non taxable supply of service के अगर बात करके चलें तो भाई साब goods या सर्विस होना चाहिए उसके बाद supply भी होनी चाहिए और उस जाएगा is it okay अच्छा दूसरी बात aggregate turnover की जब बात करते हैं तो वहाँ पर आपकी taxable supply हो चाहिए non taxable हो सारी की सारी add की जाती है तो इन में से अगर आपकी कोई जैसे माली यह पहली वाली घटना न taxable supply है न non taxable है कुछ है ही नहीं तो यह aggregate turnover में आ ही नहीं सकती है दूसरी व आप में यह आपकी taxable भी नहीं है non taxable भी नहीं है aggregate turnover का हैसा यह नहीं बनेंगे taxable supply of goods service नाम से पता लगता है goods service में से एक होना चाहिए supply भी होना चाहिए और वो taxable भी होना चाहिए GST भी उस पर लग रहा हो तब उसकी हम यहां पर बात करके चलते हैं प्रेम से बोलेंगे राधे राधे आगे आता है non taxable territory territory का मतलब होता area non taxable मतलब जहां पर GST का scope ना आता हो तो भाई act के साब से decide किया जाता है जिससे IGST act है इसका scope कितना है all over India है central level का है तो इंडिया तो हो गया इसके लिए पूरा का पूरा taxable territory और इंडिया के अलावा जितना भी ब्रहमन्ध ह सब इसके लिए non taxable territory यहां पर कहा जाएगा ऐसे दिल्ली GST की बात करके चलें तो दिल्ली का जो area है वो तो बन जाएगा taxable territory और इसके लावा जितना भी ब्रहमन्ध arrest of the ब्रहमन्ध वो इसके लिए non taxable territory बन जाएगा तो आगर कोई act जितने area में लागू हो रहा है उस वो area उसके लिए taxable territory है और उसके beyond जो भी area है वो आपका non taxable territory के अंदर count किया जाता है उसके बात बात करते हैं state और union territory की यहां पर बात करके चलते हैं मालिक मैं आपको बता देना चाहता हूँ शुरू मैं जब तक जम्मू कश्मीर का लफ़रा नहीं पड़ा था तो आपकी 29 तो हुआ करते थे प्यॉर स्टेट हुआ करते थे मालिक ते लंगाना को मिलाते हुए ठीक है और जो union territory बच्पन से पढ़ते आए हैं साथ थी साथ को हमने यहां classify कर दे कि साथ ऐसे से करके थी साथ उसको बताया कि आपकी जो प्यॉड हुव यूटी थी और दो ऐसी थी झो डिल्ली और ने अंकर डिल्ली होता है या nie कि यह जैसे मूवी आई थी में हाफ गर्फरेंड इसमें भी हाफ वाले करेक्टिस्टिक होते हैं यह आधा स्टेट होती है आधा यूटी होती है तो यहां पर इसे बोलते हैं यूनियन टेरिटरी विद लेजिसलेशन के नाम से जानते हैं दिल्ली और पॉंडिचेरी आपकी निकाल दिया कि लददाख अलग लददाख बनाया गया प्योर यूनियन टेरिटरी तो इस चेंज का अंतर यह निकल के आया कि जो जम्मू कश्मीर है आपका जो स्टेट था इस्टेट की संख्या नैच्चुरल स्टेट की संख्या आप ट्वंटी एट रह जाती है और दमन और दियू की जो यूटी थी वो आपकी मर्ज हो चुकी है नगर हवेली के अंदर ही दमन और दियू मर्ज हो चुकी है इसके चलते हुए आपका एक यूटी जो प्योर यूटी थी वो कम हो गई लदाख बढ़ गई दमन दियू के नाम से कम हो गई क्योंकि वो नगर ह अवेली में ही अपनी मर्ज हो चुकी है तो इस परकार से आपकी यूटY रही आज पांच मिक्स यूटी रही तीन और प्यॉर स्टे拠 रहे आपके ट्वंटी एट तीन मिक्स यूटी है इसको डिम्स रहे डिम्स मुट्र तैक हा जाती है तो आपके हाथ मैं आज है तेASTि हैं pure state में नहीं आता है जमू कश्मीर आता है आपका mixed toward dimmed state में आता है और उसका जो लडाक वाला portion है वो आपका pure U.T. के अंदर count किया जाता है ऐसे करके मालक यहाँ पर यह बात करी जाती है ठीक है ज़र जी और कौनों दिक्कत वाली बात नहीं है उसके बाद आगे क्या उसके बाद आता है आपका आउटपुट टेक्स आउटपुट टेक्स क्या है भाई जो भी आप अपनी आउटवर्ड सप्लाई कर रहे हो आपकी आउटवर्ड सप्लाई के ऊपर जो भी आपका टेक्स बन रहा है उसे हम लोग आउटपुट टेक्स के लेकिलों से यहां पर जान कर चलते हैं ठीक है जी को और क्या है उसके पाद आगे नीकल क्या था आउट वर्ड सप्लाई जो ब्रसर लाउड और दे रहे हैं सप्लाई का मीनिंग जानते हैं और यो से वाले सप्लाई बे रहे हो in consideration के अंदर शामिल कर लिए जाते हैं प्लेस ऑफ बिजनिस यह क्या मामला सार colour जी प्लेस ऑफ बिजनिस की जब बात करके चलोगे ने स्रिव प्लेस हाँ प्लेस अ बिजनस मतलब बिजनस प्लेस हो गया जम्मे रेजिस्टेशन के लिए अपलाई करके चलता हूं, तो मुझसे पूछा जाता है कि आपका मुख्य प्लेस ऑफ बिजनस क्या है, प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनस क्या है, तो मैं अपना बता देता हूं, अगर मेरा एक ही प्लेस ऑफ बिजनस है, तो वही मेरा मुख्य प्लेस ऑफ बिजनस में आ जाता है, लेकिन म मेरी outlet है जहांपर मेरे books of account maintain होते हैं जहांपर मेरे business activities होती हैं वो मेरा हर एक place मेरा business place consider किया जाता है place of supply का मतलब consumption place हो गया जहांपर goods या services मेरे consume होते हैं that place will be called as place of supply के रूप में consider किया जाता है prescribed word जहांपर भी आपको दिखाए दे जाए इसका मतलब होता है go for rules किसकी चर्चा rules में करी जानी है principle word का मतलब क्या है agent की परिभाशा हम लोगों ने पढ़ रखी थी और हम जानते थे agent वो जो दूसरे के बिहाब पे काम करता है उसे agent कहते हैं और principle वो आदमी होता है जो दूसरों से काम करवाता है जिसके बिहाब पर और लोग काम करते हैं उस वाले व्यक्ति को principle कहा जाता है principle place of supply यानि कि ये आपका head office के रूप में यहाँ पर consider किया जाता है principle place of supply नि बिजनेस principle place of business यानि कि ये आप खुदी बताते हो जो आपके registration certificate के अंदर लिखा हुआ होता है और अगर आपका एक ही place जैसे नॉर्माली बहुतों को होता है कि head office branch office नहीं है आपका एक ही place है तो वही एक ही place आपका principle place वाली category के अंदर आ जाता है और जब registration certificate आपका आता है मैं सब class में दिखा रखे हैं आपको चीज़ें ये जब आपका certificate आता तो उसमें ये चीज़ आपके लिखी हुई होती है principle supply किसे कहते हैं जी हाँ जब composite supply का concept आता है तो उसमें बोलता है two or more taxable supplies आपकी होती है करे बिलकुर ठीक बात है वो आपके naturally bundled होती है करे एकदम ठीक बात है और उनमें से एक supply आपकी principle supply मालिक होती है उनमें से एक supply bundle के अंदर principle supply आपकी होती है तो वैसे वाले मामले के अंदर हम लोग क्या करके चलते हैं सहे जब principle supply आपकी होती है तो वही principle supply के अंदर हम classify करके चलते हैं तो principle supply वो जो predominant element रखती हो जिसके अंदर दूसरों पर हावी होती हो उस वाले supply को हम principal supply के नाम से जानते हैं जैसे boarding school की service होती है कई सारे element उसके अंदर होते हैं लेकिन उसमें जो education वाला part होता है वो आपकी principal supply यहां पर count करी जाती है वैसे करके बात करते चलते हैं 90 तक की हमारी बात यहां पर हो गई है बाकी की हम बाते अपनी अगली class में करके चलेंगे आज के लिए इतना ही thank you so much wish you all the very best अगली class में हमारी फिर मुलाकात होगी नहा जरूर लिजिएगा ओके सर जी thank you so much bye dear love you tata bye